महामहिम राश्पती जी, आदर्नी उपराश्पती जी, आदर्नी स्पीकर महताई, निमान प्राला जी, और सभी आदर्नी जन प्रतिनी दिवाएं। कुछ दिन और कुछ आफसार ऐसे होते हैं, जो अतीद के साथ हमारे समंधों को मजबूती देते हैं, हमें बहतर भविश्ट में और उस दिख्षा में काम करने के लिए प्रेरित करते हैं। आज यह 26 नवंबर का दिवस आएकिहासिक दिवस हैं। सत्तर साल पहले हमने विधिवत रुप से एक नए रंग रुप के साथ समिधान को अंगिकार किया था। लेकिन 77 आच 26 नवंबर दर्द भी पहुंचाता है। जब भारत की महान उच्च परंपराएं हजारों साल की संस्कृतिक विरासत वसुद है कुटम कम के विचार को लेकर के जीने वाली इस महान परंपरा। उसे आज ही के 26 नवंबर के दीन मुंबई में आतंकवादी मनसुबों ने चलनी करने का प्रयास किया था। मैं आज उन सभी हुतात्माओं को नमन करता हूँ। साथ दसक पहले इसी सेंटर हॉल में कितनी ही पवीत्र आवाजों की गुंज थी। समिधान के एक-एक अनुक्षेद पर बाईकी से गहन चर्चा हुई। सरक आये तथ्य आये विचार आये आस्था की चर्चा हुई विश्वात की चर्चा हुई। सपनों की चर्चा हुई संग कल्पों की चर्चा हुई एक प्रकार से यह सदन यह जगा ज्ञान का महा कुम्ब था और जहां पर भारत के हर कौने की सपनों को शब्दों में मढ़ने का एक भर्पूर प्रयास हुआ था डॉक्टर राजेंद्र प्रिशाथ डॉक्टर भीम राव बाबसाब अंडेकर सरदार वल्लभाई पतेल पंडित नहरू आचारे क्रप्लानी जी मौलाना आजहात पुर्शतमदास चंडन सुचिता क्रप्लानी जी हंसा मैता एल्डी कृष्ण स्वामी अईयर एन गोपाला स्वामी आएंगर जॉन मथाई अंगिनत ऐसे महापुरूश जिन्होंने प्रतेक्ष और अप्रतेक्ष योगदान दे करके हमें इस महान विरासत हमारे हाथों में सुप्रत की हैं आज के इस अवसर पर मैं उन सभी महान विपूतियों को मरन करता हूं और उनका आदर पुर्वक नमन करता हूं आज अपनी बात की शुरुआत मैं आप सभी को बाबा साब आमबेड करने 25 नवंबर 1949 समिधान अंगिकार करने के एक दिन पूर्वा अपने आखरी भाष्ण में जो बाते कही थी उसका जुरूर ना करना चाहूंगा बाबा साब ने देश को याद दिलाये था कि भारत पहली बाद 1947 में आजाद हुआ है या फिर 20 जनवरी 1950 को गंतंत्र बना ऐसान नहीं है भारत पहले भी आजाद था और अमारे हां अनेक रिपब्लिक भी थे और उना ने आगे व्यठा वेक्त की थे लेकिन अपनी ही गल्तियों से हमने अतीत में आजादी भी खोई है और रिपब्लिक करेक्टर भी गवाया है ऐसे में बाबा सामने देश को जेताते हुए पूछा था कि हमें आजादी भी मिल गई गंतंत्र भी हो गई लेकिन क्या हम इसको बनाए रख सकते हैं क्या अतीत से हम सबक ले सकते हैं आज अगर बाबा साब होते तो उनसे अधित प्रसनता शाहेद कीजी को होती क्योंकि भारत ने इतने वर्षों में न केवल उनके सवानों का उत्तर दिया है बलकि अपने आजादी को लोगतंत्र को और सम्रुद और ससक्त किया है और इसलिए आज के इस अफसर पर मैं आप सभी को पीते साथ दसक में समिधान की भावना को अक्षुन रखने वाली विधाई का तायरपालिका और न्याईपालिका के सभी साथियों को जवरव पूर्वन करता हूं नमन करता हूं मैं विशेश दोर पर एक सो तीस करोड भारत वहस्यों के सामने नत्मस्तक हूं जिन्हों ने खारत के लोगतंत्र के प्रती आस्था को कभी कम नहीं होने दिया हमारे समिधान को हमेशा एक पवित्र गंथ माना गाइडिंग लाइक माना समिधान के सत्तर वर्ष हमारे लिए हर्ष उतकर्ष और निस्कर्ष का गाव मीला जुला भाव लेकर के आए हर्ष यह है कि समिधान की भावना अटल और अडिग रही है अगर कभी कुछ इस तरह के प्रयास हुए भी है तो देश वाच्छों ने मिल करके उनको असभल किया है समिधान पर आच नहीं आने दी पुतकर्ष इस बात को हम जुरूर रजिश्चा करते हैं कि हमारे समिधान की मजबूति के कारण ही एक भारत स्रेश्च भारत की तरफ हम आगे बढ़ पाए हैं हमने तमाम सुधार मिल जुल करके समिधान के दाइरे में रह करके किये और निश्कर्ष ये हैं कि ये विशान और विवित भरा भारत प्रगति के लिए सुनहरे बविश्च के लिए नए भारत के लिए भी हमारे सामने सिर्फ और सिरफ समिधान समिधान की मर्यादाए समिधान की भावना यही एक मात्र रास्ता है एशह पंथा हमारा समिधान हमारे लिए सबसे बड़ा और पवित्र ग्रंथ है एक ऐसा ग्रंट जिसमें हमारे जीवन कि हमारे समाज की हमारी परमपराव हमारे मान्यताव będहुआरे आचा उंस सब के साफ का समावेज है साथ-स अनेक चुनोतिओं का समाधान भी है हमारा समिधान इतना व्यापक इसलिए है क्योंकि इसमें हमें पहरी प्रकाश के लिए अपनी खीड़कियां खोल रखी और उसके साथ साथ धीतर का जो प्रकाश है उसको भी और अधिक प्रज्वलित करने का अवसर भी दिया है आज इस अवसर पर जब हम कहेंगे तो मैं एक बात 2014 में लाल कीजे के प्राचीर से जो मैंने कही थी उसको दोहराऊंगा समिधान को अगर दो सरल सब्दों में कहना है सरल भाषा में कहना है तो कहूंगा दिगिनिटी पर इंडियन एंड यूनिटी पर इंडिया इनी दो मंत्रों को हमारे समिधान ने साकार किया है नागरिक की डिगिनिटी को सर्वच्च रखा है और संपूर्ण भारत की एक तावरा खंड़ता को अक्षून रखा है हमारा समिधान वैश्विक लोक्तंत्र की सर्वोस्क्रस्ट उपलब्दी है यह न केवल अधिकारों के प्रती सजग है बलकि हमारे कर्टव्यों के प्रती जाखुरुग्गी बनाता है एक दर्श्टी से हमारा समिधान सुनिया में सबसे अधिक पंथ निर्पेश है हमें क्या करना है कितने बड़े सपने देखने हैं और कहां तक पहुचना है इसके लिए किसी भी प्रकार की बंदिस नहीं है समिधान में ही अधिकार की बात है और समिधान में ही कर्टव्यों के पानन की अपेच्छा है किया हम एक व्यष्टी के तौर पर एक परिवार के तौर पर एक समाज के तौर पर अपने कर्टव्यों को लेकर उतने ही गंबी है इतना चीज हमारा संविधान हमारा देश हमारे देश्वासियों के सपने हमसे अपेच्छा करते हैं जैसा कि राजेंदर बाबुजी ने कहा था कि जो Constitution में लिखा नहीं है उसको हमें Convention से स्थापित करना होगा और यही खारत की विशेशता भी है पीते दसकों में हमने अपने अधिकारों पर बल दिया और वो आवश्चत भी था ठीक भी था क्योंकि समाज में ऐसी व्यवस्ताएं बन गई थी जिनके चलते एक बड़े वर्क को अधिकारों से वंचित रखा गया पीना अधिकारों से परिचे कराए इस बड़े वर्क को समानता समता और न्याय का एसाद दिया दिला पाना संभव नहीं था लेकिन आज समय की माँग है कि जब हमें अधिकारों के साथ ही एक नागरी से तौर पर अपने कर्तव्यों अपने दाइत्वा पर मंधन करना ही होगा क्योंकि दाइत्वा को निभाए बिना हम अपने अधिकारों को सुरक्षित नहीं रख सकते अधिकारों और कर्तव्यों के बीच का एक असूट रिस्ता है और इस रिस्ते को महत्मा गांधी जी ने बहुत विशेश रुट से पक्खुभी समझाया था आज जब देश कुछ बापू के एक सो पचासवी जैनती का पर्व मना रहा है उनकी बातें बहुत प्रासंगी हो जाती हैं वो कहते थे राइट इस डूटी वैल परफॉर्म उन्होंने एक जगल लिखा भी था कि मैंने अपनी अनपड लेकिन समझदार मां से सिखा है कि सभी अधिकार आपके द्वारा सच्ची निश्चा से निभाए गए अपने कर्तव्यों से ही आते हैं पिछली सतावजी की शुरुवाती दसकों में जब पूरी दुनिया अधिकार के बारे में पास कर रही थी तब गांधी जी ने एक कदम आगे बढ़ते हुए कहा था आईए हम लोग नागरीकों के कर्तव्य यानि दूटीज अवसिटिजन के बारे में बात करते हैं 1947 में युनिवस्टो के महानिरदेशत डॉक्टरल जूलियन हस्कले के विश्व के साथ बड़े महनुभावों को पड़ी भाजी हस्तियों को एक पत्र लिखा और उनसे मारदर्शन मांगा था और उन्होंने पत्र में पूछा था कि वर्ल्ड चार्टर ऑफ हुमन राइट्स यह बनाना है तो उसका आधार क्या हो और इस बारे में उन्होंने दुनिया के महानुभावों से अपनी राय मांगी पहत्मा गांदी के सीवी बागी लेकिन दुनिया के हर किसी ने जो अप्रिप्राई दिया पहत्मा गांदी का कुछ अलग था अत्मा जी ने कहा था उन्होंने जवाब दिया था कि हम अपने जीवन के अधिकार सभी अर्जित कर सकते हैं जम नागरी की तोर पर अपने थी तरह से निभाएं एक प्रकार से कर्टव्यों में ही अधिकारों की रक्षा है इसकी वकालत पहत्मा गांदी ने उस समय भी की थी जब हम दाइक्व की बात करते हैं कर्टवे की बात करते हैं तो यह बहुत ही सामान्य जिम्मेदारिया हैं इनको निभाने से एक राश के रुप में हमारे संकल्प सिद्ध होते हैं और हमें यह भी बहुत पस्त ज्यान देना होगा कि कर्टवे और सेवा कभी कभी हम सेवा को ही कर्टवे मान लेते हैं सेवा भाव संसकार हर समाज के लिए बहुत एहमियत रखते हैं लेकिन सेवा भाव से भी कर्टवे कुछ और हैं और उस पर कभी कभी हमारा ज्यान नहीं जाता है आप छड़क पर चल रहे किसी व्यक्ति को कहीं कोई मदद की जरूत है अब करते हैं वो एक प्रकार से स्टेवा भाव कि यह सेवा भाव किसी भी समाज को मानवता को बहुत ससक्ता करता है लेकिन करतब व्यभाव इससे थोड़ा अलग है रोड़ पर किसी को तकलीब हुई आपने मदद की अच्छी बाहत है लेकिन अगर मैंने ट्राफिक नियमों का पानन किया और कभी किसी को तकलीब न हो ऐसी विवस्ता का मैं हिस्ता मना गुंबेरा करतब जहें आप जो कुछ भी कर रहे हों उसके साथ एक सवाल जोड़कर अगर हम देखते हैं कि मैं जो कुछ भी कर रहा हूं क्या उससे मेरा देश मजबूत होता है परिवार के सदसे के नाते हम हर चीज वो करते हैं जिससे हमारे परिवार की शक्रत बढ़े हैं उसी प्रकार से नागरिक के नाते हम वो करें जिससे हमारे देश की ताकत बढ़े हैं हमारा राश्ट्र सक्रिशाली हो एक नागरीक जब अपने बच्चे को पूल भेजता है तो माबाप अपना कर्तब भी निभाते हैं लेकिन वे माबाप जागरुकता पुरुवक अपने बच्चे को मास्तुरुभासा शिखने का आगर रखते हैं तो वो एक नागरीक का कर्तब भी निभाते हैं देश्चेवा का कर्तब निभाते हैं और इसलिए एक वेक्टिज कोई चुटी चूटी चीजे होती है अगर बुंद मुंद पानी बचाता है वो अपना नागीर कर्तबे भी निभाता है ह생 flown अगर ठीका करण सामने से जा करके की क्वार पूरा कर लेता है किसी को घर पर आकर याद ने करा पड़ता पृट देने के लिए बोर देने के लिए जाता है और समय पर ट् Max देना है देता है वो अपना कर्थत भी निभाता है कि ऐसा कई ध्राइब महות पेसे नागरिक के रूप में समझ व्यवस्था के रूप में विक्सित करें तो हमें देश को आगे ले जाने में बहुत बड़ी सुविदा बढ़ती है कि यह सवाल जब तक देश के प्रतेग नागरिक के जित्म है उसकी चेतना में सर्वों पर ही नहीं होंगे हमारे नागरिक कर्टव कहीं ने कहीं कमजोर होते चले जाएंगे और वो किसी ने किसी रूप में किसी दूसरे के अधिकार को हानी पहुंचाते हैं और इसलिए औरों के अधिकारों की चिंता के लिए भी अपने कर्तवियों पर बल देना हम लोगों का दाई तो बनता है और जनप्रति के नाते हमारे जिम्मेवारी कुछ और अधीक होती हैं तोहरी होती हैं हमारे सामने Constitution values को मजबूत करने के साथ साथ खुद को भी एक आदर्श के रूप में प्रसूत करना यह हमारा दाई को बन जाता है और हमें समाज में सार्फक बदलाव लाने के लिए इस कर्तवे को भी निभाना ही होगा हमारी कोशिश होनी चाहिए कि अपने हर कारकम में हर बात्चीत में हम ड्यूटीज पर फोकस करें जन्ता के साथ समवाज करते समय ड्यूटीज की बात करना हम न भूले हमारा समिजान हम भारत के लोग से शुरू होता है We are the people of India हम भारत के लोग ही इसकी ताकत है हम ही इसकी प्रेणा है और हम ही इसका उद्देश है मैं जो कुछ हूँ वा समाज के लिए हूँ देश के लिए हूँ यही करते विभाव हमारी प्रेणा का स्रोत है मैं आप सभी का आवान करता हूँ कि हम सब इस संकल्प सक्ति के साथ मिलकर भारत के एक जिम्मेदार नागरी के तोर पर अपने करतावियों का पालन करें आईए अपने गनतत्रतों को हम करतावियों से ओत प्रोत नई संस्रिशी की तरब लेकर के जाएं आईए हम सब देश के नव नागरिक बने नेक नागरिक बने मैं कामना करता हूँ यह समिधान दिवस हमारे समिधान के आदर्सों को कायम रखने और रास्त निर्माण में योगदान देने के हमारी प्रतिविद्दता को पउदे हमारे समिधान निर्माताओं ने जो सपना देखा था उसे पुरा करने की हमें शक्ति दे और ये पवीत्र धरती है जहां ये मन्थन हुआ था यहाँ पर उसकी गुंज है ये गुंज हमें अवश्य आशिरवाद देगी, एक गुंज हमें अवश्य प्रेना देगी, एक गुंज हमें अवश्य सक्ति देगी, एक गुंज हमें अवश्य दिशा देगी, इसी एक भावना के साथ मैं फिर एक बार आज समिधान दिवस के पवित्र मोके पर कुछ बाबा साब आम्बेट को प्रणाम करता हूं समिधान निर्माताओं को प्रणाम करता हूं और देश वाज्यों को बहुत-बहुत सुप्वावना दिता हूं धन्यवाद कि माननीय उपराश्रपति और राज्य सभा के सभाप